जी हाँ, ये कोई मार्केट से सब्ज़ी लेके नहीं आई मेरी छत की गार्डन से तोड़ी हुई सब्ज़ियाँ हैं तो आप भी अपने छत पर उगा सकते हैं। ऑर्गेनिक सब्ज़ियाँ। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो चलिए आज मैं अपने terrace garden का आपको ओवरव्यू देती हूँ, दिखाती हूँ क्या क्या है वहाँ पे। ये देखिए लौकी की छोटी सी बेल जिस पर बहुत सारी लौकियाँ लगी हुई हैं। ये देखिए ये लंबी वाली लौकी है, आगे देखेंगे आप, ये देखिए ये गोल वाली लौकी है जो कद्दू लौकी भी बोलते हैं जिसको। और आगे देखिए, ये देखिए ये लंबी वाली और ये गोल वाली, और ये बिना केमिकल kemical free vegetable है जो मैंने अपने छोटे से टेरेस गार्डन, टेरेस छत पर उगा कर रखी हुई है। ये देखिए छोटी, ज़्यादा बेल ज़्यादा बड़ी भी नहीं है, छोटी सी बेल है। उस पर देखिए कितने सारे फ्लावर भी आए हुए हैं और बहुत सारे छोटे छोटे फ्रूट हैं। और ये देखिए पुदीना लगा हुआ है, ये बैगन के हैं। बैगन भी तीन से चार प्रकार के बैगन लगे हुए हैं इसमें। ये देखिए इसमें ये वाला है और ये बैगन है, ये कांटे वाला बैगन जो बोलते हैं, भरमा बैगन, और ये भरते वाला बैगन है। ये देखिए ये अभी छोटा सा है, नन्हा सा बेबी है, ये बड़ा होगा इसका फिर भरता बनाएंगे। ये ग्रीन बैगन है गोल वाले, इस, इसकी ये ग्रीन बैगन, इनमें बड़ा बैगन भी आता है ग्रीन वाला जो हमारे एरिया में होते हैं, इसको, इसका भी भरता बहुत टेस्टी लगता है, देसी बैगन बोलते हैं। ये देखिए मिर्च कितनी लंबी लंबी मिर्च, बहुत तीखी मिर्च है ये। और ये करेले की बेल है और यहाँ भी बैगन लगी हुई है, ये देखिए ये भी बैगन है और ये एक करेले की बेल है। और ये देखिए यहाँ बीन्स हैं, बीन्स लगी हुई हैं। ये देखिए ये बरबटी की बेल है जो छोटे से एरिए में ज़्यादा लंबा भी नहीं फैला हुआ, उसके बाद भी बहुत अच्छा है, उसमें बहुत अच्छी ग्रोथिंग है और बहुत अच्छी वेजिटेबल निकल रही है उसमें। जो बीन्स है बहुत अच्छी आ रही हैं, हमारे यहाँ उसको बरबटी बोलते हैं और कई, कई लोग लोबिया भी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं प्लीज़ बताइए। ये देखिए मिर्च में कितने सारे फ्लावर आ रहे हैं। और यहीं पे गिलोय की बेल लगी हुई है। और ये सब फर्टिलाइज़र मैं खुद अपने हाथों से घर पे फर्टिलाइज़र बनाती हूँ, गोबर खाद और वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करती हूँ। नो केमिकल, बाहर का कुछ भी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती। ये देखिए यहाँ पे बैगन है, ये भी भरते वाला बैगन है, ये हल्दी है, अम्बा हल्दी, और जो हमारी कच्ची पीली हल्दी होती है वो है। और यहाँ पर देखिए।
Please like, share and subscribe to our channel.